शांति की तलाश में पूरी दुनिया के चक्कर लगाया, मगर शांति मिली भी तो कहाँ, खुद के अंदर। कई बार हम बहुत जगहों में हमारी खुशी, हमारी शांति की तलाश करने लगते हैं। कभी कुछ करते हैं, कभी कुछ करते हैं, कभी कहाँ जाते हैं कि हमें इस चीज़ से खुशी मिलेगी, हमें इस चीज़ से शांति मिलेगी। परंतु ये तो व्यक्ति के अंदर ही है। आप अपने अंदर ढूंढेंगे तो खुशी भी मिलेगी और शांति भी मिलेगी। कहीं और तलाश करने की, कहीं और शांति के लिए भटकने की आवश्यकता नहीं है। अपने भीतर झांकिए, अपने मन को व्याकुलता से बचाइए। अच्छे होकर, अच्छे अच्छे और शांत और स्थिर होकर आप अपने सभी अच्छे और क्वालिटी मोमेंट्स को याद कीजिए। देखिएगा आप अपने आप खुशी से और शांति से भर जाएंगे। नमस्कार, मैं nidhi shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 28 मई मंगलवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले आ जाते हैं आज के पंचांग पर। तो ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि आज है, जो कि दोपहर तीन बजकर तेईस मिनट तक रहेगी। उसके बाद षष्ठी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि प्रातःकाल नौ बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद श्रवण नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज मकर राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। ब्रह्म योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर बारह बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दिशाशूल आज उत्तर दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो गुड़ खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं सीधा आज के दैनिक राशिफल पर। वास्तु दोष, जिसके कारण कई प्रकार की समस्याएं व्यक्ति के जीवन में उत्पन्न हो जाती है। तो आज मैं इस वास्तु दोष के निवारण से संबंधित ही कुछ विशेष उपाय लेकर आपके सामने उपस्थित हुई हूँ। इन उपायों को जानने के लिए वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने रहिए। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी कार्य ना करें। अपने पिता की सलाह लेकर जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता मिलेगी। आज के दिन घर में मेहमान आ सकते हैं। आज के दिन आप वर्क प्लेस पर कोई बड़ी उपलब्धि हासिल करते हुए दिखाई देंगे। शयन कक्ष सदा वर्गाकार और आयताकार होना चाहिए, इससे आनंद की अत्यधिक अनुभूति होती है। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं वृषभ राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन ध्यान भटकाने की जगह अपना फोकस बढ़ाएं। जो हायर एजुकेशन से जुड़े हुए छात्र हैं उनको कॉलेज में दाखिला मिल जाएगा जैसा आप चाह रहे हैं। आज के दिन अपने कार्य को डेली रूटीन के हिसाब से करें और पहले अधूरे पड़े हुए कार्यों को लें, उसके बाद नवीन कार्यों की शुरुआत करें। यदि मुख्य द्वार पश्चिम में है तो पूर्व में भी एक द्वार अवश्य बनाएं। इस प्रकार दक्षिण में द्वार है तो उत्तर में भी बनाएं। आपका शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी कार्य न करें। जल्दबाजी में किए गए कार्यों का दुष्परिणाम भोगना पड़ सकता है। अपनी गोपनीय बातों को किसी के साथ शेयर न करें। गोपनीय दस्तावेजों को सुरक्षित स्थान पर रखें। आज के दिन अपने कार्यों को खुद खड़े रहकर पूर्ण करें, किसी और पर न डालें। मकान में उत्तर और पूर्व दिशा में खाली जगह अन्य दिशाओं की अपेक्षा थोड़ी सी कम रखें। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन दाम्पत्य सुखों का भरपूर सुख आप प्राप्त करेंगे। लव रिलेशनशिप में किसी को मन की बात बोलना चाहते हैं तो उसे कह दें। आज के दिन व्यापार में आप अच्छी उन्नति करेंगे। कुछ नई योजनाओं का क्रियान्वयन आपके द्वारा किया जाएगा। व्यापार में फेरबदल की संभावना भी रहेगी। घर की सीढ़ी के नीचे कभी भी कोई कार्य नहीं करना चाहिए, इससे प्रगति थम जाती है। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी कार्य न करें। आज के दिन अपने प्रतिद्वंदियों से थोड़ा सा सावधान रहें। यात्राओं को आज के दिन टालें, लंबी दूरी की यात्रा से बचें। आज के दिन आप जो रूटीन में कार्य कर रहे हैं उन्हीं कार्यों को करें, रिस्की कामों में हाथ न डालें। बाथरूम और ड्रेसिंग रूम के दरवाजे आमने सामने कभी भी नहीं होने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी निर्णय लेने से बचें। कलाकारों के लिए आज का दिन प्रसिद्धिदायक रहेगा। कोई कार्य के लिए आपको मेडल दिया जा सकता है। वहीं आज के दिन कला वर्ग के छात्रों को मनवांछित परिणामों की प्राप्ति होगी। आपको अपनी मेहनत का यथेष्ट फल प्राप्त होगा। आज के दिन संतान आपको गौरवान्वित महसूस करवाएगी। यदि आप अपने घर में कार्यालय बनाना चाहते हैं तो उसे मुख्य द्वार के समीप रखें। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा पाँच। अब आते हैं तुला राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन भूमि विवादों से जितना हो सके दूर रहने का प्रयास करें। माँ का सपोर्ट आपको पूरा देखने को मिलेगा। सामाजिक मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। आज के दिन किसान वर्ग को थोड़ा सा खेतीबाड़ी में स्ट्रगल करना पड़ सकता है। पशुपालन और दूध डेयरी से संबंधित व्यवसायियों के लिए भी आज का दिन इतना अच्छा और प्रगतिशील नहीं रहेगा। थोड़ा सा संभल कर रहें। व्यावसायिक स्थल या शोरूम की ईशान कोण में अथवा मध्य अर्थात छत छत में दर्पण नहीं लगाने चाहिए। अन्यत्र लगाने से आय में वृद्धि होगी। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन छोटे भाई बहनों से मतभेदों को समाप्त कर गले लगाने का है। उनसे संबंध माधुर्य में बदल जाएंगे। आज के दिन कोई बड़ी इच्छा पूर्ण होगी जिससे आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। डिसीजन मेकिंग वर्क प्लेस पर बहुत अच्छी रहेगी जिससे आप कोई प्रभावशाली डिसीजन ले अपने अधिकारियों का दिल जीत लेंगे। आज के दिन व्यापार में कुछ बड़ा लाभ होने के प्रबल योग बन रहे हैं। ड्राइंग रूम के ईशान कोण में पूजा घर बना सकते हैं अथवा पूजा का स्थान दे सकते हैं अथवा कोई नदी या झरने की तस्वीर भी लगा सकते हैं। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा छः। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन रिसर्च से संबंधित कार्यों में बड़ी सफलता के योग बनेंगे। कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा। घर की महिलाओं को आप गिफ्ट देते हुए दिखाई देंगे। यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन परिवार में कुछ मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा भी रखी जा सकती है। किसी भी स्थान पर ईशान कोण जितना ज़्यादा साफ सुथरा वह हल्का होता है वह स्थान उतना ही फायदेमंद साबित होता है। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी कार्य ना करें। सोच समझ कर किए गए कार्यों में आपको उचित लाभ प्राप्त होगा। अपने घर के बड़ों की सलाह लेकर ही जरूरी डिसीजन लें। आज के दिन आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा। वहीं आज के दिन समाज सेवा जैसे संबंधित कार्यों में आप अपनी प्रसन्नता को बढ़ाने का प्रयास करेंगे, जिससे आपके सामाजिक मान सम्मान और प्रतिष्ठा में भी वृद्धि होगी। किसी भी मकान या तिराहे का होना अशुभ होता है। इस दोष के लिए चार दीवारी पर आईना यानी दर्पण जरूर लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा गोल्डन, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं कुंभ राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आपको बजट यानी मनी मैनेजमेंट करना आना चाहिए, वरना आपके पैसे खर्च हो जाएंगे और लोन लेकर काम करना पड़ेगा। आज के दिन आपकी प्रसिद्धि बढ़ेगी, मेहनत का यथेष्ट फल आपको हमेशा प्राप्त होगा। आज के दिन आपके सुखों में वृद्धि होगी। घर में कोई लग्जीरियस आइटम की खरीदारी की जा सकती है। कोई भवन यदि सड़क के तेज घुमाव पर स्थित है तो यह अशुभ होता है। इसकी अशुभता से बचने के लिए उसके सामने वृक्षों की कतार जरूर लगानी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा पाँच। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी डिसीजन न लें। आकस्मिक धन लाभ की परिस्थितियां आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगी। उधार यदि आपने किसी को दे रखा है तो वो व्यक्ति आपका उधार चुका कर जाएगा। वहीं आपके आज के दिन लॉटरी या शेयर्स खुलने के चांसेस बन रहे हैं। कमरे की दीवार पर देवी देवताओं के चित्र आमने सामने कभी भी न लगाएं, इससे अनेक प्रकार की हानियां उठानी पड़ सकती है। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा तीन। तो ये है 28 मई मंगलवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
इस संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।